Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to current affairs logics. Friends, morning हो गई है, मैं आप सभी के लिए लेके आ गई हूँ आज का डेली Current Affairs का इंपॉर्टेंट session, जिसमें हम कवर करेंगे 15 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। तो पहले हम देखिए Current Affairs के क्वेश्चंस को देखेंगे, उसके बाद हम कवर करेंगे आज के Static GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। Then friends, हम कल के क्वेश्चंस को एक बार दोबारा से जो है रिवाइज करने वाले हैं और लास्ट में आप सभी के लिए दो टेस्ट क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं जिनके आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आज का हमारा Current Affairs का इंपॉर्टेंट session रहेगा। पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा, उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर आप सर्च करना Current Affairs Logics, वहाँ से आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज 15 अगस्त है, इंडिपेंडेंस डे है और आप सभी को पूरी हमारे Current Affairs Logics की टीम्स की तरफ से हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट session को। तो एक मोटिवेशन कोट से हम आज के session को शुरू करेंगे और आज का मोटिवेशन कोट है, the greatest amount of wasted time is time not getting started. देखिए, टाइम वेस्ट करने का ना अगर हम बात करें सबसे ग्रेटेस्ट अमाउंट कौन सा है ना, कि किसी चीज़ को शुरू ही ना करना, क्योंकि वही हमारा सबसे टाइम वेस्ट होता है कि हम बस यही सोचते रह जाते हैं कि अच्छा अब शुरू करेंगे, अब शुरू करेंगे, हम शुरू ही नहीं करते काम को। तो आप ऐसा समझिए कि वो आपका सबसे ज़्यादा जो है टाइम वेस्ट होता है वहाँ पे। तो इसलिए बिना टाइम वेस्ट किए किसी भी काम को अगर आपको करना है तो उसे शुरू ज़रूर करिए। तो आइए फ्रेंड्स, बात करते हैं सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, when is seventy eighth Independence Day 2024 celebrated? अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस 2024 कब मनाया जाएगा? तो इस बार देखिए जो स्वतंत्रता दिवस है वो अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है, ये हमें याद रखना है। और स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाएगा, यानी कब मनाया जाता है? 15 अगस्त को। 15 अगस्त को हम इसलिए मनाते हैं क्योंकि इस दिन हमें आज़ादी मिली थी ब्रिटिश शासन से 1947 में, इसलिए 15 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है independence day. Next important point देखिए, it is the seventy seventh anniversary of our liberation from British domination, but this is our seventy eighth commemoration of this momentous occasion. देखिए, ये हमारी इस बार की हमारी जो है कौन सी वर्षगांठ है अगर ये पूछे तो एनिवर्सरी तो सेवेंटी सेवेंथ है, लेकिन ये कौन सा स्वतंत्रता दिवस है तो ये हमारा जो है अठहत्तरवां स्मरणोत्सव है। ठीक है, इसको हम अच्छे से कवर अप करना है। और इस बार के देखिए थीम क्या है ये याद रखिएगा, विकसित भारत। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जो हैं लाल किले पर झंडा फहराएंगे देखिए, और इस बार इस इंडिपेंडेंस डे के ओकेज़न पर लगातार 11वीं बार जो है लाल किले पर, रेड फोर्ट पर जो है झंडा फहराएंगे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। अच्छा, अगर हम ये बात करें कि सबसे ज़्यादा जो है झंडा फहराने का रिकॉर्ड किस प्राइम मिनिस्टर के नाम है, अगर बात करें कि उनका नाम जवाहरलाल नेहरू, इंडिया के पहले प्राइम मिनिस्टर, तो उन्होंने लगातार 17 बार जो है रेड फोर्ट पर झंडा फहराया है।
और मोदी जी मोदी जी इस बार कौन सी बार फहराएंगे? ग्यारहवीं बार फहराएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, DRDO successfully tested long range glide bomb, what is its name? तो डीआरडीओ ने लंबी दूरी के ग्लाइड बम जो है इसका सफल परीक्षण किया है। अभी इसका नाम बताना है जिसका परीक्षण किया गया है। तो इस ग्लाइड बॉम्ब का नाम क्या है? गौरव है इसका नाम। डीआरडीओ ने जो है सक्सेसफुली लॉन्ग रेंज का ग्लाइड बॉम्ब जो है गौरव इसका परीक्षण किया और इसका परीक्षण किया है इंडियन एयरफोर्स के सुखोई थर्टी एम के फर्स्ट एयरक्राफ्ट से। गौरव जो है ये एक एयर लॉन्च्ड यानी ये एक हवाई बम है। इसका जो वजन है वो थाउजेंड किलोग्राम का ये ग्लाइड बॉम्ब है और लंबी दूरी के यानी जो लॉन्ग रेंज के टारगेट्स होते हैं ना उनको हिट करने में, उनको लंबी दूरी के टारगेट को भेदने में जो है ये सक्षम है। कहाँ पे परीक्षण किया है? तो डीआरडीओ ने इसका परीक्षण किया था उड़ीसा के कोस्ट पे, उड़ीसा के तट पर जो है डीआरडीओ ने इसका परीक्षण किया था। बात यहाँ पे डीआरडीओ की कर लेते हैं। डीआरडीओ का फुल नेम है defence research and development organisation. DRDO की स्थापना हुई थी 1958 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? Samir V Kamat. Next question देखिए, in August 2024 Indian railway catering and tourism corporation यानी I R C T C and national capital region transport corporation have collaborated to launch dash initiative. So अभी आईआरसीटीसी और एनसीआरटी एनसीआरटीसी ने मिलकर जो है अभी कोलैबोरेशन किया और उस कोलैबोरेशन करके एक पहल इन्होंने शुरू करी। उस इनिशिएटिव यानी उस पहल का नाम बताना है जो उन्होंने स्टार्ट किया है, तो इसका नाम है वन इंडिया वन टिकट। ठीक है, किसने शुरू किया है? तो इंडियन Railway यानी आईआरसीटीसी जो है और एनसीआरटीसी ने कोलैबोरेशन करके इसको, इस पहल को शुरू किया है। इसका उद्देश्य क्या है देखिए, तो इसका उद्देश्य है जो मेन लाइन Railway है और जो नमो भारत ट्रेन्स है उसमें यात्रा करने वाले जो जो पैसेंजर्स हैं उनका एक्सपीरियंस अच्छा हो सके और, और उनका एक्सपीरियंस और भी बेहतर बनाना जो है इसका उद्देश्य है और उसी उद्देश्य से one India one ticket initiative को शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the government of India has declared 23 August as the national space day to celebrate the remarkable success of which mission. Bharat सरकार ने किस मिशन की उल्लेखनीय सफलता का जश्न मनाने के लिए 23 अगस्त को कौन सा दिन घोषित किया था? राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस।
तो कौन सा यहाँ पे मिशन है देखिए जिसकी सक्सेस पे इसमें इस दिन को घोषित किया गया? Answer Chandrayaan third. Chandrayaan third जो है ना इस दिन देखिए मून के साउथ पोल पर सक्सेसफुल जाकर जो है ये लैंड हुआ था, इसलिए 23 अगस्त का जो दिन है वो चुना गया था। और इस दिन जो है कौन सा दिन सेलिब्रेट किया जाएगा? National space day. Chandrayaan three की बात करती हैं देखिए तो ये लॉन्च हुआ था फोर्टीन ऑफ जुलाई 2023 को। L V M three rocket से सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से इसे लॉन्च किया गया था। इसमें एक लैंडर गया था विक्रम और एक रोवर इसमें गया था प्रज्ञान, और इसकी सॉफ्ट लैंडिंग हुई थी मून पे 23 अगस्त को, इसलिए 23 अगस्त को डिक्लेयर किया गया नेशनल स्पेस डे। सो इसी के साथ जो है देखिए इंडिया फर्स्ट कंट्री बन गई थी जिसने मून के साउथ पोल पर जो है सक्सेसफुली लैंड किया। ओवरऑल अगर बात करें मून पर लैंड करने वाली इंडिया चौथी कंट्री बन गई थी। ठीक है, तो इंडिया के लिए और सभी के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। 23 अगस्त का दिन हम सभी के लिए बहुत बड़ा दिन था, तो इसलिए इस दिन को इम्पोर्टेंट दिन के रूप में याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has launched Jio Parsi scheme portal. तो फ्रेंड्स बात यहाँ पे करें कि किसने लॉन्च किया है जियो पारसी योजना पोर्टल को। तो इस पोर्टल को लॉन्च किया है किसने? Kiren Rijiju. So union minister Kiren Rijiju ने लॉन्च किया है जियो पारसी स्कीम पोर्टल को। इस पोर्टल की बात करती हैं, this portal enable Parsi to apply, check the status of their application and to receive financial assistance online through direct benefit transfer mode. So यहाँ पे देखिए जो पारसी हैं वो अपनी वो अप्लाई कर सकते हैं, अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं, अपने एप्लीकेशन मतलब चेक कर सकते हैं और फाइनेंशियली यहाँ से मदद ले सकते हैं। डायरेक्ट जो है उनके बैंक अकाउंट के थ्रू फाइनेंशियली वो यहाँ से मदद ले सकते हैं इस पोर्टल के माध्यम से। Ministry of Minority Affairs is implementing the Jio Parsi scheme to reverse the declining trend of the Parsi population. ठीक है, तो आपको बस यहाँ पे याद रखना है कि इस पोर्टल को किसने लॉन्च किया है, किरण रिजिजू ने। अगला क्वेश्चन देखिए, which is the first state to provide cash to adolescent girl to buy sanitary napkins. किशोरियों को सैनिटरी नैपकिन खरीदने के लिए नकद राशि प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो फर्स्ट राज्य कौन सा बन गया है? मध्य प्रदेश। सो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट जो है यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे कैश, जिससे कि जो एडोलेसेंट गर्ल्स हैं वो सैनिटरी नैपकिन्स को खरीद सकेंगी। तो इस स्कीम के माध्यम से थ्री हंड्रेड रुपीज़ का अमाउंट हर एक गर्ल को जो है एक साल में उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा।
अब जैसे कुछ स्टेट थी जैसे कर्नाटक, राजस्थान, दिल्ली, वहाँ पे स्टूडेंट्स को फ्री सैनिटरी नैपकिन्स जो है वो दिए जा रहे थे, लेकिन किसी ने भी कैश की सुविधा नहीं शुरू करी थी। सैनिटरी नैपकिन्स तो फ्री में सुविधा शुरू हो गई थी, लेकिन पहली बार ये सुविधा शुरू हुई है कि सैनिटरी नैपकिन्स के लिए कैश देने वाली, और ऐसा करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो कैपिटल यहाँ की है भोपाल, चीफ मिनिस्टर है मोहन यादव, डेप्यूटी सीएम है जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला। मध्य प्रदेश असेंबली के स्पीकर हैं नरेंद्र सिंह तोमर, गवर्नर हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। लोकसभा सीट्स हैं 29, राज्यसभा की हैं 11 और यहाँ पे असेंबली सीट्स हैं 230। चलिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश से कुछ बात करते हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज़ को रिवाइज कर लेते हैं। मध्य प्रदेश ने क्रिएट की थी पहली साइबर तहसील इंडिया की, ठीक है। इंदौर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर ट्राइबल आइकन तांतिया भील जी के नाम पर इसका नाम रखा गया। इसके बाद मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना शुरू की थी। मध्य प्रदेश की सरकार ने ही देवन्या योजना को स्टार्ट किया था। इसके अलावा युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान शुरू किया गया था। मध्य प्रदेश सरकार ने ही अंकुर स्कीम शुरू करी थी। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार ने जो है पंख कैंपेन को शुरू किया था गर्ल्स चाइल्ड के लिए। इसके बाद देखिए अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़, अभी रिसेंट मध्य प्रदेश की सरकार ने PM Shri tourism air service को स्टार्ट किया। नेक्स्ट आप देखेंगे मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना शुरू करी थी मध्य प्रदेश की सरकार ने ही। CM learn and earn scheme भी किसने शुरू करी थी? मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो ये सभी न्यूज़ याद रखिएगा फ्रेंड्स मध्य प्रदेश से रिलेटेड। आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। Recently which state government mandated registration of temples, math and trust. हाल ही में किस राज्य सरकार ने मंदिरों, मठों और ट्रस्टों का पंजीकरण अनिवार्य कर दिया? तो ये किसने अनिवार्य किया है? बिहार सरकार ने किया है। तो बिहार गवर्नमेंट ने राज्य के जितने भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जितने भी सभी जिलाधिकारी हैं, उनको निर्देश दिया है कि वो ये सुनिश्चित करेंगे, इंश्योर करेंगे कि सभी जितने भी बॉडीज़ हैं, चाहे वो टेम्पल हो, मठ हो, ट्रस्ट हो, उनका रजिस्ट्रेशन हो और जो भी उनकी देखिए संपत्ति है, जो उनकी प्रॉपर्टी है ना, उसका ब्यौरा वो किसे देंगे? Bihar state board of religious trust को जल्द ही वो अपनी संपत्ति का पूरा ब्यौरा दे। तो इसके लिए बिहार ने जो रजिस्ट्रेशन है उसको बिल्कुल मैंडेटरी कर दिया है।
बिहार की कैपिटल पटना है, सीएम है यहाँ पे नीतीश कुमार, डेप्यूटी सीएम है सम्राट चौधरी एंड विजय कुमार सिन्हा, गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। राज्यसभा की सीट्स है सिक्सटीन और यहाँ पे लोकसभा की सीट्स हैं फोर्टी, असेंबली सीट्स भी याद रखिएगा टू फोर्टी थ्री हैं यहाँ पे। अच्छा, अभी रिसेंट बिहार से दो रामसर साइट्स ऐड हुई थी, उनके नाम आपको याद होंगे, तो उनके नाम याद रखिएगा नागी और नकटी बर्ड सेंचुरी। बिहार सरकार ने जो है mission investigation at the rate seventy five days इसे शुरू किया था। नेक्स्ट याद रखेंगे बिहार सरकार ने राबी महाअभियान को लॉन्च किया था। हर घर गंगाजल प्रोजेक्ट भी यहाँ पे शुरू किया गया था। आइए देख लेते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है देखिए, which state government recently declared the ancient monument of the Mesolithic era located in Ratnagiri as a protected monument. So देखिए, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने रत्नागिरी स्थित मध्य पाषाण युग के प्राचीन स्मारक को संरक्षित स्मारक घोषित किया है? तो किस गवर्नमेंट ने किया है? आंसर महाराष्ट्र स्टेट ने। सो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने जो है डिक्लेयर किया दी जियोग्लिफ एंड पेट्रोग्राफ, यानी जो भू आकृति और शैलचित्र है उनको रत्नागिरी में उनको ऐसा प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट जो है उनको जो है डिक्लेयर किया। और ये किस एक्ट के तहत किया है? Maharashtra ancient monuments and archaeological sites and remains act 1960। तो महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थल और अवशेष अधिनियम 1960 के तहत रत्नागिरी में भू आकृति और जो शैलचित्र है उनको संरक्षित स्मारक अभी घोषित किया है। महाराष्ट्र की लोकेशन आप देख सकते हैं, ये है देखिए friends Maharashtra state located. Maharashtra की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी फर्स्ट मई 1960 को, कैपिटल है मुंबई, चीफ मिनिस्टर हैं एकनाथ शिंदे और यहाँ पे गवर्नर हैं सीपी राधाकृष्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which bank has recently launched the Antah Drishti Braille debit card for visually impaired customer. जो दृष्टि बाधित ग्राहक हैं उनके लिए भी हाल ही में किस बैंक ने अंतःदृष्टि ब्रेल डेबिट कार्ड को लॉन्च किया है? तो ये डेबिट कार्ड किसने लॉन्च किया है? पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक ने। इस इनिशिएटिव का उद्देश्य क्या है? देखिए तो इसका मेन उद्देश्य है to enhance financial independence and convenience for visually impaired individual. जो दृष्टि बाधित व्यक्ति हैं उनके लिए वित्तीय स्वतंत्रता और सुविधा को बढ़ाना और अधिक आसानी और आत्मविश्वास के साथ वो अपना देखिए जो भी फाइनेंस है उसको मैनेज करने में सक्षम हो सके, तो उनको एम्पावर करना ताकि वो अपना जो फाइनेंस है उसको खुद ही मैनेज कर सके, उसी उद्देश्य को लेकर पीएनबी ने अभी लॉन्च किया था पीएनबी अंतःदृष्टि ब्रेल डेबिट कार्ड को।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है Rana Ashutosh Kumar Singh has been appointed as the managing director of which bank. इनका नाम क्या है? राणा आशुतोष कुमार सिंह। और किस बैंक के बने हैं ये प्रबंध निदेशक? हाल ही में ये बनी है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के फ्रेंड्स मैनेजिंग डायरेक्टर। उल्टा भी क्वेश्चन आ सकता है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है? Rana Ashutosh Kumar Singh. State Bank of India की स्थापना हुई थी फर्स्ट ऑफ जुलाई 1955 को, हेडक्वार्टर मुंबई में है और चेयरमैन है यहाँ के चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी। चलिए बैंकिंग सेक्टर में हम कुछ अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करते हैं। फर्स्ट अपॉइंटमेंट है एम सी एक्स की, अभी एम डी सी ओ बनी है प्रवीणा राय। एस बी आई के देखिए चेयरमैन कौन बन गए हैं? Challa Srinivasulu Setty. Unity Small Finance Bank के एम डी सी ओ बने हैं Inderjit Kamotra. National Housing Bank के मैनेजिंग डायरेक्टर बने संजय शुक्ला। और सिडबी, सिडबी का पूरा नाम है Small Industry Development Bank of India के C M D chairman managing director बने हैं मनोज मित्तल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, India's Tokyo 2020 para Olympic Paralympic gold medal winner Pramod Bhagat has been suspended for a period of 18 month for breaching the anti doping regulations. He is related to which sport? Pramod Bhagat को देखिए अभी डोपिंग रोधी नियमों के उल्लंघन के कारण इनको 18 महीने यानी एक तरीके से डेढ़ साल के लिए उनको निलंबित कर दिया गया है। ये भारत के टोक्यो में जो 2020 के टोक्यो पैरालंपिक गेम्स हुए थे उसमें स्वर्ण पदक विजेता रहे थे, लेकिन अभी इनको one and the half year के लिए क्या कर दिया है, निलंबित कर दिया गया। किस खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध किससे है? जैवलिन, भाला फेंक से जो है इनका संबंध है। जैवलिन थ्रोअर हैं और गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं, लेकिन अभी इनको जो है सस्पेंड किया गया है। एज अ रिजल्ट इस सस्पेंशन के कारण उन्होंने 2024 के जो पैरालंपिक गेम्स है उसमें भी वो भाग नहीं ले पाएंगी। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के सभी Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो क्वेश्चंस हमारे हो गए हैं फ्रेंड्स। अब हम देखिए बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिए Static GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लीजिए। Which gas can be found on Saturn? Saturn जो ग्रह है, देखिए शनि जो ग्रह है वहाँ पे कौन सी गैसें पाई जाती हैं? तो वहाँ पे हाइड्रोजन और हीलियम पाई जाती हैं। Next question, what is the process called in which zinc oxide is applied to metal to stop them from rusting? तो यहाँ पे हमें उस प्रोसेस का नाम बताना है जिसमें देखिए जिंक ऑक्साइड को मेटल्स पर अप्लाई करते हैं ताकि रस्टिंग उसको जंग लगने से बचाया जा सके। तो यहाँ बताएंगे उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, उसे कहते हैं गैल्वनाइजेशन। अगला क्वेश्चन है कौन से ईयर में आर्यभट्ट लॉन्च किया गया था? आर्यभट्ट जो सैटेलाइट थी ये लॉन्च हुई थी 1975 में।
Next question, who is father of all India services? किसे कहा जाता है father of all India services? Sardar Vallabh Bhai Patel ji को। Who started the home rule movement in India? India में, भारत में होम रूल मूवमेंट किसने शुरू किया था? एनी बेसेंट ने। चेनाब झेलम ये ट्रिब्यूटरी किस रिवर की है, यानी सहायक नदियां हैं? चेनाब झेलम जो है इंडस यानी सिंधु नदी की जो है ये सहायक नदियां हैं। अगला question, which organ removes nitrogenous compound from the blood? कौन सा ऑर्गन जो है ब्लड से जो नाइट्रोजनियस कंपाउंड होते हैं उनको रिमूव करता है? कौन करता है? Kidney. Next question, Poona pact कब कौन सी ईयर में साइन किया गया था? 1932 में। एंड लास्ट क्वेश्चन है, सेबी यानी security and exchange board of India की स्थापना कौन से ईयर में हुई थी? 1988 में। तो ये हमारे हो गए फ्रेंड्स Static GK के क्वेश्चंस। अब रिवीजन कर लेते हैं, चलिए कल के क्वेश्चंस को फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has been appointed as the new chairman and managing director of NHPC limited? NHPC limited के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? आंसर राजकुमार चौधरी। ओम प्रकाश माथुर ने अभी किस स्टेट के 18वें गवर्नर के रूप में शपथ ली है? तो ओम प्रकाश माथुर बने हैं सिक्किम राज्य के राज्यपाल। Which state government has announced a Kargil package for families of martyrs Agniveer? तो किस राज्य सरकार ने शहीद अग्निवीरों के परिवारों के लिए कारगिल पैकेज की घोषणा करी है? तो इसकी अनाउंसमेंट करी है राजस्थान गवर्नमेंट ने। Former dash CEO Susan Wojcicki passed away recently at the age of 56. तो सुजैन वॉस्की जो है किस कंपनी की सीईओ थी जिनका अभी निधन हो गया? तो ये थी यूट्यूब की सीईओ। नेक्स्ट देखिए, K Natwar Singh passed away at the age of 93, who was he? K Natwar Singh कौन थे? तो K Natwar Singh former external affair minister थे जिनका निधन हो गया। 2004-5 में जो है ये भारत के विदेश मंत्री थे। Who has launched Amrit Gyan Kosh portal and faculty development portal? तो किसने लॉन्च किया है अमृत ज्ञान कोश पोर्टल को? Right answer is Jitendra Singh ने। नेक्स्ट देखिए, which edition of India Sri Lanka joint military exercise Mitra Shakti, और ये हुई है कहाँ पे इस बार कंडक्ट? तो ये शुरू हुई है श्रीलंका में। इस बार इसका कौन सा एडिशन हो रहा है? टेंथ एडिशन। क्वेश्चन में ये भी आ सकता है कि मित्र शक्ति अभ्यास कौन-कौन सी कंट्रीज़ के बीच में शुरू हुई है? इंडिया और श्रीलंका के बीच।
Next, in August 2024, India and which country have renew their MOU to bolster the training of thousand civil servant? Bharat और किस देश ने एक हज़ार सिविल सेवकों के प्रशिक्षण को बढ़ावा देने के लिए अपने समझौते को नवीनीकृत किया? तो ये समझौता इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में हुआ है रिन्यू? मालदीव। अगला क्वेश्चन है, पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये मनाया जाता है फोर्टीन ऑफ अगस्त को। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के सभी क्वेश्चंस। तो यहाँ पे हमारे जो है हमने सभी देखे डेली Current Affairs के क्वेश्चंस भी कर लिए, Static GK भी कर लिया और रिवीजन भी कर लिया है। तो अब बात करते हैं, चलिए पहले कल के टेस्ट क्वेश्चंस के बारे में, पहले एक बार उनको डिस्कस कर लेते हैं, फिर आप लोगों से नए क्वेश्चन पूछेंगे। पहला क्वेश्चन था, नेपोलियन ऑफ इंडिया किसे कहा गया है? आंसर समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन था, प्लानिंग कमीशन योजना आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू। तो friends thank you so much, आप सभी ने हमें दोनों क्वेश्चन के आंसर जो हैं वो बिल्कुल करेक्ट नहीं हैं और आप सभी के देखिए जब आप कमेंट करते हैं ना तो हमें बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स को पढ़ के। तो आप लोग ऐसे ही हमें जो है कमेंट्स ज़रूर किया करें क्वेश्चंस के बारे में। तो आज के हमारे कमेंट रखे हैं Khushboo Singh and Chandan Pradhan, thank you both of you. तो अब बात कर लेते हैं आज के क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिए आज का पहला टेस्ट क्वेश्चन है, washing soda is also known as. Washing soda को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? सेकंड क्वेश्चन देखिए, which city is known as the Silicon Valley of India? कौन सा शहर भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप मुझे जल्दी से फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और इसी के साथ आज का हमारा ये डेली Current Affairs का इंपॉर्टेंट session हो गया है कंप्लीट। फ्रेंड्स अगर आप सभी को आज का हमारा session अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोगों से फिर मिलूंगी मैं ऐसे ही अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। Till then bye bye, take care, have a good day and again आप सभी को very very happy Independence Day. Thank you so much for watching this video.